नमस्कार एंड welcome friends, मैं सूरज और मैं इस चैनल में आप लोग का अभिनंदन करता हूं। फ्रेंड्स, मैं आज आप लोग के लेकर आया हूं जैन धर्म के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो सेंट्रल लेवल का हो, चाहे वो स्टेट लेवल का हो, चाहे वो एनटीपीसी हो, चाहे सीजीएल हो, चाहे एसएससी हो। सिर्फ हम लोग आज मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन कवर करेंगे। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, दिख रहा होगा स्क्रीन पर, जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए? तो जैसे कि आप लोग जानते हैं जैन धर्म में 24 तीर्थंकर थे, ऑप्शन नंबर डी राइट। चलिए सेकंड क्वेश्चन है, जैनियों के पहले तीर्थंकर कौन थे? तो आपको जैसे पता होना चाहिए जैनियों के पहले तीर्थंकर थे आदिनाथ थे, ऑप्शन ए। देखिए मैं आप लोग के लिए एक्सप्लेनेशन भी दे दिया हूँ, आप इसको भी पढ़ सकते हैं। जैनियों के पहले तीर्थंकर ऋषभदेव थे, इन्हें आदिनाथ के नाम से ही जाना जाता है, राइट। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म के असली संस्थापक माने जाते हैं? देखिए जैन धर्म का जो असली मतलब वास्तविक संस्थापक जो कहा जाता है महावीर स्वामी को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी राइट। एक्सप्लेनेशन पढ़ लीजिए। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक ट्वेंटी फोर यानी चौबीसवां तीर्थंकर महावीर स्वामी को माना जाता है। वैसे तो जैन धर्म की स्थापना प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव आदिनाथ ने की थी, राइट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो आप लोग जैसे जानते हैं महावीर स्वामी का जन्म कुंडग्राम में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी राइट। देखिए चलिए एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं इसका। महावीर स्वामी का जन्म 540 ईस्वी पूर्व में वैशाली के कुंडग्राम में हुआ था। इनकी मृत्यु, मृत्यु को निर्वाण कहते हैं, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व पावापुरी बिहार में हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? तो आप लोग जानना चाहिए कि महावीर का जन्म जो होता है ज्ञात्रिक जन्म, ऑप्शन नंबर डी राइट, ज्ञात्रिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महावीर की माता कौन थी? तो आपको पता होना चाहिए महावीर की जो माता थी वो Trishala, option number A right. चलिए देखिए इसका भी एक्सप्लेनेशन पढ़ लीजिए। महावीर के पिता का नाम सिद्धार्थ, देखिए गौतम बुद्ध के जो बचपन का नाम सिद्धार्थ था, लेकिन महावीर के पिता का नाम भी सिद्धार्थ था, तथा माता का नाम त्रिशला, यशोदा उनकी पत्नी थी, अनुजा प्रियदर्शनी बेटी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो जैसे कि आप लोग को पता है महावीर की मृत्यु पावापुरी में हुई थी, ऑप्शन नंबर सी राइट।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, महावीर का मूल नाम क्या था? तो आप लोग को पता होना चाहिए, महावीर का मूल नाम वर्धमान था। देखिए सिद्धार्थ मत मार दीजिएगा, सिद्धार्थ इनके पिता का नाम था और गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था। लेकिन यदि आपसे पूछा जाए महावीर का मूल नाम यानी कि वास्तविक नाम या बचपन का नाम, वो वर्धमान था। देखिए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियो और जीने दो किसने कहा था? जियो और जीने दो किसने कहा था? तो इसका राइट आंसर है Mahavir Swami, option number B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? क्वेश्चन आपका कि जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान को क्या कहते हैं? तो पूर्ण ज्ञान को जैन धर्म में लोग केवल्य कहते हैं। क्या कहते हैं? केवल्य, ऑप्शन नंबर डी राइट। चलिए अगला देखते हैं, महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिए थे? महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिए थे? तो इसका राइट आंसर है बिंबिसार। महावीर एवं बुद्ध दोनों ने जो शासनकाल में दिए थे बिंबिसार थे वो। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, महावीर एवं बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिए थे? इसका राइट आंसर है Bimbisara, option number A. Explanation देखिए, महावीर एवं बुद्ध ने मगध नरेश बिंबिसार के शासनकाल में उपदेश दिया। महावीर स्वामी और बिंबिसार निकट संबंधी भी थे, क्योंकि महावीर की माता त्रिशला लिच्छवी शासक चेटक की बहन थी तथा बिंबिसार का विवाह चेटक की पुत्री से हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ है? तो देखिए इसका राइट आंसर है चौदह पूर्व। क्या है? चौदह पूर्व, ऑप्शन नंबर डी, चौदह पूर्व था सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ था। चलिए चौदह पूर्व। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जैन साहित्य को क्या कहते हैं? तो आप लोग को ये क्वेश्चन मालूम होना चाहिए, सबसे बार ये रिपीट होता है क्वेश्चन, इसको तो एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट लगा लें इसमें। जैन साहित्य को आगम कहते हैं, तीन बार ये क्वेश्चन लगातार पूछा है। जैन साहित्य को क्या कहते हैं? आगम। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, देख लीजिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लीजिए। जैन साहित्य को आगम, आगम मतलब सिद्धांत कहा जाता है। इसके अंतर्गत बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण, छह छेद सूत्र, चार मूल सूत्र एवं अनुयोग सूत्र आते हैं। बौद्ध साहित्य को त्रिपिटक कहा जाता है। बौद्ध साहित्य को क्या कहा जाता है? त्रिपिटक। ये भी याद रखिएगा ना, बौद्ध में त्रिपिटक होता है, ठीक है, और जैन में त्रिरत्न होता है, बस इतना अंतर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो जमाली, ये उसी का दामाद थे और प्रथम शिष्य भी, ऑप्शन नंबर सी राइट, जमाली। स्यादवाद किसका सिद्धांत है? स्यादवाद किसका सिद्धांत है? तो ये जैन धर्म का था। स्यादवाद किसका था? जैन धर्म का, ऑप्शन नंबर डी राइट।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण जिस धर्म की महिमा है वह है। तो इसका राइट है ऑप्शन नंबर ए, जैन धर्म। ये जो त्रिरत्न दिख रहा है ये जैन धर्म। त्रिपिटक बोलेगा, क्या बोलेगा? त्रिपिटक, तो वो हो जाएगा बौद्ध धर्म, लेकिन त्रिरत्न जैन धर्म का। जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, सी जी एल 2017 का क्वेश्चन आपका। बोला है जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो देखिए श्वेतांबर पूछ रहा है, तो श्वेतांबर का इसका राइट आंसर हो जाएगा स्थूल बाहु। मैं आपको एक ट्रिक देता हूँ, उसको कैसे याद रखिएगा। बहुत आदमी कंफ्यूजन में रहता है भद्रबाहु और स्थूल बाहु में। तो श्वेतांबर में देखिए स आ रहा है ना पहले, स्थूल बाहु में भी स है, ऐसे ट्रिक आप बना सकते हैं। श्वेतांबर स्थूल बाहु, स स दोनों में इसका राइट आंसर हो जाएगा स्थूल बाहु। चलिए अगला देखते हैं। प्रथम जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? सी एच एस एल का ये क्वेश्चन है। बोले नहीं हम पच्चीस क्वेश्चन ही मात्र लिए, लेकिन पच्चीस क्वेश्चन ये जो है जितने एग्जाम्स में पूछे गए हैं सारा वही है, ज़्यादा नहीं है कुछ, सब एग्जाम में जो आया है। तो प्रथम जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो जैसे कि हम लोग जानते हैं प्रथम जैन संगीति का जो आयोजन हुआ था पाटलिपुत्र में हुआ था। कहाँ हुआ था? Pataliputra, option number C right. चलिए नेक्स्ट लेते हैं। द्वितीय जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? द्वितीय जैन, जैसे हम लोग की जानते हैं द्वितीय जैन संगीति का आयोजन वल्लभी में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी राइट। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं। द्वितीय जैन संगीति का आयोजन 512 ईस्वी में वल्लभी, वल्लभी कहाँ है? गुजरात में। वल्लभी गुजरात में कुमार गुप्त सेकंड के शासनकाल में देवादि ऋषि की अध्यक्षता में हुई थी। इस संगीति में आगम ग्रंथ और क्षमा श्रवण ग्रंथों को लिखा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैन साहित्य का संकलन किस भाषा और लिपि में किया गया था? देखिए जैन साहित्य जो है बोलता है कौन सा भाषा था और कौन सा लिपि था उस टाइम, ठीक है। तो इसका राइट आंसर प्राकृतिक और अर्धमागधी था। क्या था? प्राकृतिक और अर्धमागधी, ऑप्शन नंबर ए राइट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अनुवर्त शब्द किस धर्म से जुड़ा है? देखिए एक वर्ड है अनुवर्त, क्या है? अनुवर्त, ये आपका संबंधित है जैन धर्म से, तो इसका ऑप्शन नंबर डी राइट। चलिए अगला देखते हैं। महावीर की मृत्यु के बाद जैन संघ का अगला अध्यक्ष कौन बना था? देखिए जब बोलता महावीर स्वामी जो चौबीसवें तीर्थंकर थे उसकी जब मृत्यु हो गई थी उसके बाद अगला अध्यक्ष कौन बना? तो देखिए सब तो मर चुका था, एक ही बचा था आपका सुधर्मन, वही बना होगा। चलिए option number B right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जैन ग्रंथ कल्पसूत्र की रचना किसने की थी? देखिए कल्पसूत्र क्या वर्ड है? कल्प। ये सब क्वेश्चन में ज़्यादातर जानते हैं जैन धर्म हो या बौद्ध धर्म हो, वर्ड पे ज़्यादा फोकस कीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये वर्ड जो है ना, वर्ड को फोकस कीजिए, कभी धोखा नहीं खाइएगा। तो वर्ड क्या है? कल्पसूत्र। जैसे आप देखिए कल्पसूत्र आपके दिमाग में आना चाहिए Bhadrabahu, Kalpasutra Bhadrabahu, option number C right answer.
चलिए अगला देखते हैं। जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवा महाव्रत के रूप में क्या जोड़ा था? देखिए पांचवा महा महाव्रत स्वामी जो जोड़े थे, महावीर स्वामी जो थे, उसमें पांचवा कुछ जोड़े थे, क्या जोड़े थे? वो ब्रह्मचर्य था। क्या था? ब्रह्मचर्य। Option number D right answer. इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ लीजिए। महावीर स्वामी ने पार्श्वनाथ द्वारा दिए गए चार महाव्रतों में पांचवा महाव्रत महाव्रत ब्रह्मचर्य जोड़ा, जो इस प्रकार है। अहिंसा मतलब हिंसा नहीं करना, कोई भी नहीं। दूसरा है सत्य, हमेशा सत्य बोलना। तीसरा था अपरिग्रह, जरूरत से अधिक संपत्ति इकट्ठा ना करें, जितना कमाए उतना खाएं। चौथा है अस्तेय, मतलब चोरी नहीं करना। अब पांचवा जो जोड़े थे महावीर स्वामी ब्रह्मचर्य। लास्ट क्वेश्चन है आपका, महा स्वामी महावीर के भिक्षुणी संघ की प्रधान कौन थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन एमटीएस का। चलिए देखते हैं इसको। स्वामी महावीर के भिक्षुणी संघ की प्रधान कौन थी? तो जैसे कि हम लोग को पता है इसकी प्रधान जो थी चंदना थी सर। चलिए देखते हैं, option number C right, Chandana, बिल्कुल राइट। तो ये 25 क्वेश्चन मैंने आप लोग को कराया। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह के वीडियो को पाने के लिए शेयर तो ज़रूर ही करें। Thank you for so watching, thank you, thank you.